हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक antifungal ear drop का रिव्यू करने जा रहा हूँ। कान के अंदर होने वाले फंगल इन्फेक्शंस को दूर करने के लिए और कान दर्द को दूर करने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। Foroto ear drop brand name से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। Best cost pharmaceuticals works limited के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो 5 एम एल का एक बॉटल मार्केट में फिफ्टी फाइव रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें लिडोकेन 2% बाई वेट और क्लोट्रिमाजोल 1% बाई वेट की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब देखते हैं इसके कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, ट्राइमेक ईयर ड्रॉप जिसे Hanbury's health care private limited के द्वारा बनाया जाता है। फ्लोमाजोल ईयर ड्रॉप जिसे फ्लैगशिप बायोटेक इंटरनेशनल के द्वारा बनाया जाता है। रे स्टार ईयर ड्रॉप जिसे काइजन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। क्लोविस एल ईयर ड्रॉप जिसे अजा लाइफ के द्वारा बनाया जाता है। अफक्योर ईयर ड्रॉप जिसे N N N R I vision care India limited के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में उपलब्ध कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो आप इस मेडिसिन या इस ईयर ड्रॉप के ना मिलने की स्थिति पर परचेज करके अपना काम चला सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलता है क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने पहले ही आपको बताया है, यह कान में होने वाले फंगल इन्फेक्शंस को दूर करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने की एडवाइस की जाती है और कान में किसी भी प्रकार का जो कवक का संक्रमण या फंगल इन्फेक्शन होता है उसे दूर करने में यह सक्षम होता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट की अगर बात करें तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़्यादा, चूँकि यह एक लो, लोकल एप्लीकेशन है इसलिए बहुत इसमें साइड इफ़ेक्ट की संभावना नहीं है, कम है संभावना, बट एप्लीकेशन साइट रिएक्शन की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। आता है जहाँ पर आप इसको अप्लाई करते हैं, यानी कान की जो कैनाल होती है वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन हो रहा, इरिटेशन होना, इचिंग का होना और रेडनेस का होना, इसके एप्लीकेशन साइट रिएक्शन के अंतर्गत देखे गए हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन को इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, मेडिसिन को आपको डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। यह पूरी तरह से बाहरी इस्तेमाल के लिए है। इसमें पूरी तरह से आप तौर पर फॉर एक्सटर्नल यूज लिखा हुआ होता है, इसलिए आपको इस अनुपान का पालन करना चाहिए। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले इसके एक्सपायरी डेट को चेक कर लेना चाहिए, इसके सारे इंडिकेशंस को पढ़ लेना चाहिए। अब जब आप इसे कान पर अप्लाई कर रहे हैं तो ड्रापर का जो नोक होता है उसे कान के करीब रखना चाहिए, परंतु कान की बॉर्डर पर इसे टच नहीं करना चाहिए। इसे हल्के हाथ से दबाना चाहिए और दवा को कान के अंदर डालना चाहिए।
अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, मैंने कंपोजिशन के सेक्शन में आपको पहले ही बताया है कि इसमें दो प्रकार के साल्ट होते हैं, यानी लीडोकेन होता है और क्लोट्रिमाजोल होता है, जो दोनों इफ़ेक्टिव रूप से काम करते हैं साथ में मिलकर और कान के जो इन्फेक्शन होता है उसे दूर करते हैं। लीडोकेन एक लोकल एनेस्थेटिक होता है जो ब्रेन की ओर जाने वाली दर्द वाली जितनी नसें होती हैं, जो सूचना का संवहन होता है दर्द का, उसे रोक देता है, जिससे आपके कान में जो होने वाला दर्द होता है उसका एहसास कम हो जाता है। क्लोट्रिमाजोल एक एंटी फंगल होता है जो कान के अंदर जो फंगस का डेवलपमेंट हो रहा होता है, यानी जो उसकी माइसीलियम होती है, उसकी सेल वाल होती है और उसे डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसके कारण यह नहीं बन पाता है, उसका जो सुरक्षात्मक कवच होता है वह नहीं बन पाता है और इस प्रकार फंगस की ग्रोथ रुक जाती है। दोनों मेडिसिन इंटीग्रेटेड वर्क करते हैं और आपको अपने लक्षणों में, यानी कि फंगल इन्फेक्शन में एज वेल एज दर्द में आपको राहत महसूस होती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में। तो फ्रेंड्स, जिस समय आप मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हो, यानी कि आप जिस समय पर ईयर ड्रॉप का इस्तेमाल कर रहे हो, उस समय पर आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आप प्रेगनेंसी में हैं, प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हैं या लैक्टेटिंग पीरियड में हैं, यानी स्तनपान करा रहे हैं, तो एडवाइसेबल है कि आपको डॉक्टर की सलाह पर ही इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। किडनी रोग और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से उचित परामर्श अवश्य करें। अब देखते हैं फ्रेंड्स कि अगर आपको किसी भी इसके कंटेंट से अगर एलर्जी है, सपोज़ करिए कि क्लोट्रिमाजोल से एलर्जी है या लिडोकेन से एलर्जी है, तो ऐसी कंडीशन में आपको इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप कॉम्प्लिकेशंस का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले इसको अच्छी तरह से इसके लेवल को चेक करना चाहिए। इस मेडिसिन को पूरी तरह से एक्सटर्नली इस्तेमाल करना चाहिए। इंटरनली यह मेडिसिन नहीं है, ना ही इंजेक्शन के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। छोटे बच्चों और पशुओं से इस मेडिसिन को दूर कर रखना चाहिए। जिस डिब्बे में, जिस बॉक्स में आता है यह मेडिसिन, उसमें आपको इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने के पश्चात अच्छी तरह से टाइट करके रखना चाहिए। इस्तेमाल करने से पहले एक्सपायरी डेट को चेक करना चाहिए और यूज हो जाने के बाद जब मेडिसिन एक्सपायर हो जाती है या इसका यूज़ ख़त्म हो जाता है, उस समय इसका निपटान बहुत अच्छी तरीके से आपको करना चाहिए। अगर किसी कारण से यह मेडिसिन कोई बच्चा निगल लेता है, पी लेता है या इंजेक्शन के फॉर्म में लग जाती है, तो आपको तुरंत उससे संबंधित सारे मेज़रमेंट्स को लेना चाहिए, डॉक्टर को सूचित करना चाहिए और सारे जो इसके आफ्टर इफ़ेक्ट होते हैं उससे बचने का आपको प्रयास करना चाहिए। किसी कारण से अगर यह आँख में चली जाती है या मुंह में चली जाती है तो मुंह को आपको ज़्यादा मात्रा में पानी से धोना चाहिए। आँखों में अगर चला जाता है तो आँखों को भी पानी से धोना चाहिए। और अगर किसी प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, इसके कुछ रिएक्शंस हो रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में परामर्श करना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर मेडिसिन के रिव्यू लगातार आते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होंगे और आप हेल्थ अवेयर होकर होने वाली संभावनाओं से, होने वाली परेशानियों से बच सकेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें, यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। अपने डॉक्टर से उचित परामर्श करने के पश्चात ही आपको मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।